पोरू पीम अटल जी की जयन्ती परने दादाओं को पीम मोदी ने दी सौगात 9 करोड किसानों के खातों में ट्रासफर की 18,000 करोड छे राज़ों के किसानों से किया सीधा संगवाद सुगु शासन दिवस के मौके पर यूपी में भी कई जगों पर बिजेपी नेताओं ने किसानों से संगवाद की आईसी कड़ी में सीम योगी ने कहा कि मोदी सरकार के बंते ही खाद बीश की किलत खत्म हुई सिंगु बॉरडर पर पृदरशन कारियों ने किसान सम्मान निधी को नकारा फिर दोहराए खानून वापस लेने की मांग तो हर्याना के जिन्द में प्रदरशन कारियों ने टोल प्लाजा फ्री करवाया लुधियाना में भी पेस्रूल पंप को खेरा किसान आंदोलन को लेकर अमेरिका के साथ प्रभाव शाली सांक्सलों ने अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉंपियो को लिखा पत्र पॉंपियो से किसानों के विरोत दर्शन का मुद्दा भारत सरकार की सामने उठाने की अपील के सरकार के दो साल पूरे होने पर गैलोत सरकार की प्रेस कॉंफरेंस नएक रिशी कानूनों को आजे माकर ने बताया किसान विरोधी गैलोत सरकार तुपलब्धियों की दी जानकारी तो वहीं गैलोत ने विपक्ष पर साधने शाना प्रेस कॉंफरेंस के दर्मियान सीम गैलोत विपक्ष पर हमलावर दिखाए दिये गैलोत बोले राश्टपती पर भारी दबाव चार राज्यों के सीम चाहकर भी नहीं कर पा रहे मुलाकात ऐसा मीरा मानना है बिटन के यात्रियों की सूटी से राजिस्थान में खलबली चिकिस्ता विभाग ने सभी जिला कलेक्टर को जारे किया अलर्ट 2324 दिसंबर को यूके से आए 811 लोगों की सूटी में सरवाधिक 333 यात्री जैपूर के हुए चिन है सेम नितिश कुमार की पार्ची को बीजेपी का बड़ा जटका उनाचर प्रदेश में जेडियू के चेव विधायक बीजेपी में हुए शामिल बताए कि बिहार में हालिया विधार सबाचुनाव में बीजेपी हम और विई आईपी की मदद से नितिश कुमार मुख्यमंत्री बने हैं करोना वैक्सीन पर फत्वा जारी करने वालों पर भड़के एकबाल अनसारी कहां मुसल्मानों को बरगला रहे हैं बताए कि वैक्सीन को लेकर मुंबई के से फत्वा जारी किया गया था कि पहले मुफ्ती सवा के जार्ज करेंगे और इसके बाद मुसल्मान दवा लेंगे भारत के बाद अब अफगानिस्तान में भी पकड़ा गया चीन का जासूसी नेटवर्क चाइना के दस जासूसों को पकड़ कर अफगानिस्तान ने दीचेताव ने कहा मापी मांगो या धेलो का रवाई पैंगो सोल लेक में चीनी बोर्ट का सामना करने के लिए सेना को मिलेगी नई फास पैट्रोनिंग बोर्ट जानकाने के मताबिक ये पैट्रोनिंग बोर्ट सेना और ITBP द्वारा इस्तिमाल की जा रही बोर्ट और स्टीमर से काफी बड़ी है पिसर की वैक्सीन के लिए बुरी खबर चीफ साइन्टिफिक एडवाईजर बोले एलर्जिक रेक्शन की बहुत ज्यादा उमीद वैक्सीन के एलर्जिक रेक्शन में चकते पढ़ना बलड प्रेशर का तीजी से कम होना सास देने में दिक्कत और धड़कन का बढ़ जाना सामने आया है बगदाद में अमेरिकी दुतावास पर रॉकेट से हमला डॉनल्ल्ड टरंप ने इस हमले के लिए इरान को ठहरा है जिम्मदार ट्विटर कर पर दीचेतावनी कहा अगर एक भी अमेरिकी की मौत होती है तो इसके लिए वो इरान को जिम्मदार ठहराएंगे आएंगे पी-म-क-पी ओली भारत नेपाल के रिष्टों को मजबूती देने के लिए ओली आएंगे भारत वुजफर नगर दंगा के को लेकर मायावती ने ट्वीट कर कहा यूपी में बीज़पी के लोगों के ऊपर राश्नेयतिक द्वेश की भावना से दर्ज मुकदमे वापिस होने के साथ ही सभी पक्षिपाटियों के भी मुकदमे वापस होने चाहिए। पधारमंत्री मोदी लोगपिरियर नेताओं में सबसे आगे सकेरियता में भी आगे भारतिय ट्वीटर चार्ट में मोदी के नंबर वन होने का किया किया है दावार। अगीलो और मोहमद सिराज का डेव्यू विराज कोहली की गयर मौझूदगी में आजिंग के रहाने संभालेंगे कप्तानी। और्दू जगत के चर्चित साहितेकार शम्द सुरुर रह्मान फारुकी का निधन पदमश्री समेट कई बड़े आवोर्ट से थे। सम्मानित फारुकी काफी लंबे वक्त से बिमार चल रहे थे अब 85 साल के उम्र में उन्होंने आखरी सासली है। प्रुकिल शम्रट से थेजिया लंबे, इन्होंने पॉलकी का प्रुकी का बड़ जगती।